हेलो फैमिली, नमस्कार। एक बार फिर से आ गई हूँ आप सबके लिए एक हेल्पफुल वीडियो लेकर। और आज का वीडियो मोस्ट कमेंटेड टॉपिक है, क्योंकि इस टॉपिक पर आप सबके बहुत सारे कमेंट्स आ रहे थे कि मैम मेरा बच्चा पेट में उल्टा है, आड़ा है, तिरछा है। मतलब आपके पेट में बच्चे की पोजीशन या तो ब्रीच है या ट्रांसवर्स है। तो फ्रेंड्स, आज मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगी कि आप अपने घर में बच्चे की जो पोजीशन है आड़ी, उल्टी, तिरछी, उसको कैसे सीधा कर सकते हैं, इसके पीछे क्या-क्या कारण होते हैं और कौन-कौन से ऐसे टिप्स होते हैं जिनको अपनाकर आप अपने बच्चे को जल्द से जल्द सीधा कर सकते हैं, मतलब नॉर्मल delivery की सही पोजीशन में ला सकते हैं। ये सारी बातें जो आपकी नॉर्मल delivery को आसान बनाएंगी, बच्चे को सही पोजीशन में लाएंगी, आज हम इस वीडियो में जानने वाले हैं। तो टोटली ये वीडियो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल है, तो आप वीडियो को पूरा देखें, ध्यान से देखें और चैनल को जरूर SUBSCRIBE कर लें इसी तरीके के डेली हेल्पफुल वीडियो देखने के लिए। और हमारा baby care channel भी है, उसको भी आप SUBSCRIBE कर सकते हैं। आने वाले टाइम में जब आपका बेबी आ जाएगा तो आपको baby care tips की भी जरूरत पड़ेगी। चैनल का लिंक मैंने वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है, तो जल्दी से जाइए उस चैनल पर भी ढेर सारा प्यार दीजिए और चैनल को जल्दी जल्दी SUBSCRIBE कीजिए। चलिए स्टार्ट करते हैं अब आज का मोस्ट हेल्पफुल वीडियो। जैसे कि फ्रेंड्स, घर में बच्चा उल्टा होने का मतलब होता है बच्चे की breech position. उल्टा कैसे कि बच्चे का जो सर है वो ऊपर के साइड है और पैर नीचे की साइड है। साथ ही में बच्चा कभी-कभी आड़ा तिरछा भी हो जाता है। आड़े तिरछे का मतलब है कि बच्चे का सर या तो दाएं तरफ है या बाएं तरफ है। इस पोजीशन को ट्रांसवर्स पोजीशन बोला जाता है। इन दोनों पोजीशन में ही बच्चे की नॉर्मल delivery पॉसिबल नहीं होती है, क्योंकि सेफ ही नहीं है, बच्चे की जान पर भी आता है और आपको भी परेशानियां काफी बढ़ती हैं। इसलिए डॉक्टर साफ-साफ भाषा में मना कर देते हैं कि आपकी नॉर्मल delivery नहीं हो पाएगी क्योंकि बच्चे की पोजीशन सही नहीं है। आपने ये बात अक्सर सुनी होगी। तो फ्रेंड्स, अगर आपका बच्चा भी breech position में है या ट्रांसवर्स पोजीशन में है, उल्टा आड़ा तिरछा है, तो आप कैसे बच्चे को सीधा कर सकती हैं? तो सबसे पहले हम जानते हैं इसके रीजन कि किन वजहों से गर्भ में बच्चा उल्टा हो जाता है। तो फ्रेंड्स, कई बच्चे क्या होते हैं कि जो एक बार अपनी पोजीशन बना लेते हैं वो पूरा उनके लास्ट तक रहती है, मतलब नौवें महीने तक रहती है, और जिस वजह से फिर cesarean delivery के चांसेस बन जाते हैं। लेकिन बहुत से ऐसे बच्चे होते हैं जो लास्ट लास्ट टाइम तक, delivery के टाइम तक भी अपनी पोजीशन चेंज कर लेते हैं और नॉर्मल delivery के चांसेस बन जाते हैं। तो फ्रेंड्स, इनके कुछ कारण होते हैं जिनकी वजह से जो बच्चे होते हैं वो लास्ट तक अपनी एक ही पोजीशन में बने रहते हैं। अगर वो उल्टी पोजीशन में हो गए तो वो उल्टे ही रहेंगे delivery तक, और अगर आड़ी तिरछी पोजीशन में हो गए तो आड़ी तिरछी पोजीशन में ही रहेंगे पूरा delivery तक। तो इस कंडीशन के पीछे दो मेन रीजन होते हैं।
पहला रीजन तो ये होता है कि अगर आपके गर्भ में जो एमनियोटिक फ्लूइड है उसकी मात्रा बहुत ज़्यादा है या कम है, क्योंकि कम होने से क्या होता है कि बच्चा ठीक तरीके से मूव ही नहीं कर पाता है। जिस पोजीशन में बच्चा एक बार आ जाता है उसी में बना रहता है, क्योंकि गर्भ में पानी कम होने से बच्चे का विकास तो धीमा हो ही जाता है, बच्चे की जो ग्रोथ है वो कम रह जाती है, जिस वजह से बच्चा फिजिकली स्ट्रांग नहीं रहता है, कमजोर रहता है, वजन कम रहता है, तो बच्चा अपनी पोजीशन चेंज नहीं कर पाता है। इसके बाद अगर पानी ज़्यादा होता है तो बच्चा क्या करता है, उसी में तैरता रहता है, अपनी एक फिक्स पोजीशन ले ही नहीं पाता है। तो इस कंडीशन में भी क्या होता है कि बच्चे की पोजीशन उल्टी आड़ी तिरछी हो सकती है। दूसरा रीजन होता है बच्चे का वजन ज़्यादा होना। अगर गर्भ में बच्चे का वजन ज़्यादा है तो इस वजह से भी बच्चा अपनी सही पोजीशन नहीं ले पाता है, क्योंकि जब बच्चे का वजन ज़्यादा होगा तो बच्चे को जगह फिर कम मिलेगी गर्भाशय में, तो वो हिलडुल नहीं पाएगा, ज़्यादा घूम नहीं पाएगा, अपनी पोजीशन चेंज नहीं कर पाएगा। तो मेन इसके दो रीज़न होते हैं जब बच्चा उल्टी आड़ी पोजीशन में रह जाता है। अब मैं आपको एक इम्पोर्टेंट बात बता दूं कि अगर आपका बच्चा सेकेंड ट्राइमेस्टर में, मतलब कि चार पाँच छः महीने में breech position में है या ट्रांसवर्स पोजीशन में है, मतलब कि बच्चा आपका गर्भ में उल्टा है, आड़ा है, तिरछा है, तो आपको टेंशन लेने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है, क्योंकि बहुत ज़्यादा चांसेस होते हैं कि जब बच्चा चौथे पाँचवें छठवें महीने में उल्टा होता है, आड़ा होता है, तो वो अपनी पोजीशन चेंज कर सकता है, क्योंकि अभी आपकी delivery में काफ़ी समय है, तीन महीने हैं, तो तीन महीनों तक बच्चा अपनी सेफ पोजीशन में आ सकता है। क्योंकि बच्चे का जो delivery की सही पोजीशन में आने का टाइम होता है वो बत्तीसवें वीक से स्टार्ट होता है। तो आपको टेंशन लेने की ज़रूरत ही नहीं है, क्योंकि कई बच्चे delivery से एक दो हफ्ते पहले भी अपनी सही पोजीशन में आ जाते हैं। इसीलिए आप घबराएं बिल्कुल नहीं, लेकिन कुछ टिप्स आप ज़रूर फॉलो करें जिससे कि अगर आपका बच्चा उल्टा आड़ा तिरछा है तो वो सही पोजीशन में जल्द से जल्द आ सके। तो सबसे पहले तो आपको वही फिजिकली एक्टिव रहना है। फिजिकली एक्टिव आप दो तरीके से रह सकते हैं। आप अपने घर के काम कर सकते हैं, जिन कामों को करने में आप कंफर्टेबल हैं आपको वही काम करने हैं। घर के छोटे मोटे काम, खाना पीना, झाड़ू पोछा, जो भी आप करना चाहते हैं, जिनमें आप अच्छा फील करते हैं वो आप कर सकते हैं। अगर आप घर के काम नहीं करना चाहते, आपको अनकंफर्टेबल फील करते हैं, तो आप वॉकिंग कर सकते हैं। ये तो इजी रहेगा ना। आप सुबह शाम थर्टी थर्टी मिनट वॉकिंग कीजिए, इससे बच्चे को गर्भ में अच्छे तरीके से स्पेस मिलता है, आपकी जो पेल्विक मसल्स होती है वो फ्लेक्सिबल बनती हैं, जिस वजह से बच्चा जल्द से जल्द अपना सर नीचे कर सकता है, मतलब अपनी पोजीशन चेंज कर सकता है। दूसरी चीज, आप एक्सरसाइज करना स्टार्ट कीजिए। अगर आप डॉक्टर से सलाह लेंगे तो डॉक्टर आपको काफ़ी एक्सरसाइज के बारे में बताएगा जिससे कि बच्चा अपनी सही पोजीशन ले ले। बाकी आप बटरफ्लाई एक्सरसाइज कर सकते हैं, स्क्वाटिंग कर सकती हैं, इंडियन टॉयलेट का आप यूज़ कर सकती हैं। इससे भी चांसेस होते हैं कि बच्चा अपनी सही पोजीशन में आ जाए। इसके बाद आप अपनी डाइट में भी सुधार लाइए, ऐसी चीज़ें लीजिए डाइट में जिससे आपको कब्ज ना हो, गैस ज़्यादा ना हो, अपच की दिक्कत ना हो, क्योंकि ये दिक्कतें होती हैं तो घर में बच्चे को स्पेस नहीं मिलता है, बच्चा अपनी पोजीशन चेंज नहीं कर पाता है। आपको अपनी डाइट में फाइबर लेना चाहिए जिससे कि आपको कब्ज की दिक्कत ना हो, आपका मलाशय खाली रहे, तो बच्चे को फिर ज़्यादा स्पेस मिलेगा और बच्चा अपनी पोजीशन चेंज कर पाएगा। तो इस बात का आप ध्यान रखिए, आप एक हेल्दी डाइट ही फॉलो करें, बाहर का जंक फूड वगैरह बिल्कुल ना खाएं, इन चीज़ों से कब्ज की समस्या ज़्यादा होती है। और ज़्यादा से ज़्यादा लेफ्ट साइड करवट करके सोएं। लेफ्ट साइड करवट सोने के बहुत सारे फायदे होते हैं। लेफ्ट साइड मतलब बाएं तरफ करवट करके आपको सोना चाहिए, इससे बच्चे को भरपूर न्यूट्रिशन मिलते हैं, ब्लड सप्लाई अच्छे से मिलती है, ऑक्सीजन अच्छे से मिलता है। और आप दिन में दो घंटे का रेस्ट जरूर करें, वो भी आपको लेफ्ट साइड करवट करके लेटना है। इससे क्या होगा, बच्चे को पेट में अच्छी खासी जगह मिलेगी, बच्चा मूव करेगा तो हो सकता है अपनी पोजीशन भी बच्चा चेंज कर ले। तो इन बातों का आप ध्यान रखिए। और अगर delivery टाइम तक भी बच्चे ने अपनी सही पोजीशन नहीं ली है, मतलब सर नीचे नहीं किया है, तो फिर ऐसे में ज़्यादातर चांसेस cesarean delivery के ही बनते हैं, क्योंकि ये पोजीशन normal delivery के लिए नहीं है। नॉर्मल delivery की सेफ पोजीशन आपको पता ही है, जब तक बच्चा अपना सर नीचे नहीं करता है तब तक पॉसिबल नहीं हो पाती है आपकी नॉर्मल delivery. तो आप इन टिप्स को अपनाकर अपने बच्चे को सीधा कर सकती हैं। हाँ, एक बात और, अगर आपकी pregnancy में किसी भी तरीके के कॉम्प्लिकेशन है, डॉक्टर ने आपको बेड रेस्ट दिया है, तो आपको कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं है, आपको प्रॉपर बेड रेस्ट ही करना चाहिए। ओके फैमिली, तो आपको अच्छे से सब कुछ समझ में आ गया होगा। अगर कुछ छूट गया है तो कमेंट्स में बता दीजिए, मैं उस पर फिर से एक बार आप लोगों के लिए वीडियो बना दूंगी। तो चलिए मिलती हूँ आप सबसे अब अगले वीडियो में, तब तक अपना ध्यान रखिए, ऐसे ही मुस्कुराते रहिए, खुश रहिए, अपने घर वालों को भी खुश रखिए और बाय बाय, thank you.